नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, त्वचा में तुरंत निखार लाने के लिए लगाएं दूध और शहद का मास्क। दूध में शहद मिलाकर पीना हमारी सेहत के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है, यह बात तो लगभग हम सभी जानते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शहद और दूध आपकी त्वचा की समस्याओं के लिए भी बेहद फायदेमंद होते हैं? दूध एक बेहतरीन क्लींजर है जिससे हम त्वचा को साफ कर सकते हैं। दूध vitamin A, D, B six, B twelve, calcium, protein जैसे विटामिन और पोषक तत्वों से भरपूर होता है। ये मिनरल्स त्वचा के टिश्यू में सुधार लाते हैं जिससे कोलेजन की मात्रा बढ़ जाती है और त्वचा को नमी मिलती है। साथ ही शहद चेहरे के लिए सबसे अच्छा प्रोडक्ट है। इसे लगाने से चेहरे पर प्राकृतिक निखार आता है और त्वचा का रूखापन दूर होता है। अगर आपकी त्वचा बहुत ही सेंसिटिव है तो शहद बहुत ही मददगार हो सकता है। सोचो, अगर दूध और शहद को मिला दिया जाए तो शहद और दूध में मौजूद तत्व त्वचा की रंगत को निखारने के साथ उसे चमकदार और स्वस्थ बनाने में भी मदद करते हैं। चेहरे पर दूध और शहद से बने मास्क के इतने सारे फायदे हो सकते हैं जिनके बारे में आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती हैं। शहद में चेहरे के लिए सबसे अच्छा प्रोडक्ट होता है। इसे लगाने से चेहरे पर प्राकृतिक निखार आता है और त्वचा का रूखापन भी चला जाता है। आइए जानते हैं दूध और शहद का मास्क त्वचा के लिए कैसे फायदेमंद होता है। कच्चा दूध का एक उत्कृष्ट क्लींजर है, यह बात तो हम सभी जानते हैं, लेकिन कच्चे दूध में शहद को मिक्स करने से यह जादुई सा असर करता है। इसके लिए कच्चे दूध में थोड़ा सा शहद मिलाकर कॉटन की मदद से चेहरे पर लगाकर पाँच मिनट छोड़ देना है आपको। सूख जाए तो इसे धोना है। नियमित रूप से ऐसा करने से आपकी त्वचा कोमल और साफ होने लगेगी। त्वचा को ये चमकदार बनाता है। जी हाँ, शहद और दूध में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट शरीर के साथ त्वचा के लिए भी बेहद फायदेमंद होते हैं। शहद और दूध से बना मास्क त्वचा पर लगाने से तुरंत चमक आती है। ऑफिस में पूरा दिन काम करने के बाद इसके इस्तेमाल से आप फ्रेश दिखने लगते हैं। साथ ही नियमित रूप से शहद और दूध के मास्क से चेहरे की टैनिंग भी दूर होने लगती है। विटामिन, मिनरल और प्रोटीन से भरपूर होने के कारण त्वचा की रंगत निखारने में भी ये मदद करता है। इसके अलावा ये दाग धब्बों को भी हटाता है। यह शहद और दूध के महत्वपूर्ण लाभ में से एक है। चेचक के निशान सहित कई प्रकार के निशान को हटाने के रूप में इसको जाना जाता है। अगर आपके चेहरे पर मुहासे या चेचक के दाग पड़े हुए हैं तो इस मास्क के नियमित सेवन से आप देखेंगे कि अगर नियमित रूप से आप अगर इस मास्क को लगाते हैं फेस पर तो चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप चेहरे से झुर्रियों को दूर करना चाहते हैं तो शहद और दूध से बना फेस पैक का इस्तेमाल आप कीजिए, आपकी मदद ये अवश्य करेगा। दोनों को बराबर मात्रा में मिला करके आपको फेस पर लगाना है, आपका फेस ग्लोइंग भी हो जाएगा। इसके अलावा ये मुहासों का भी इलाज करता है। अगर आपको मुहासों की समस्या है तो शहद और दूध से बने इस पेस्ट को ज़रूर इस्तेमाल करें। इस मास्क को नियमित रूप से लगाने से यह आपकी त्वचा के लिए चमत्कार के रूप में कार्य करता है और मुहासों का इलाज करने में मदद करता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, अगर आप अपने फेस को ग्लोइंग बनाना चाहते हैं, झुर्रियों से मुक्त करना चाहते हैं, पिंपल्स से मुक्त करना चाहते हैं, तो ये बेहद ही असरदार औषधि है। बस इन औषधियों का प्रयोग करते वक्त एक ही बात का ध्यान रखना होता है कि ये धीरे-धीरे अपना वर्क करती हैं, नेचुरली ढंग से करती हैं, तो वक्त लगता है, इसमें टाइम लगता है, इसलिए घबराना नहीं चाहिए कि एक बार हमने लगाया तो हमारा क्यों नहीं ख़त्म हुआ। बस पेशेंस रखिए, करते जाइए, फिर देखिए क्या फ़ायदा होता है आपको। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।